हाँ जी स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे test for divisibility of numbers. हर तरह के जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें वो क्वेश्चन ऐसा पुट करते हैं कि एक बहुत बड़ा नंबर दे देंगे और पूछेंगे कि क्या ये डिविजिबल है किसी भी नंबर से, टू से, थ्री से, फोर से या नाइन से। ठीक है, तो आप क्या करते हो, उसको डिवाइड करके चेक करते हो। तो उसका शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है, एक ट्रिक है जो कि जिससे हम कुछ सेकंड्स में ही डिविजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। टू का तो जैसे आपको पता ही होएगा क्योंकि ये बिल्कुल सिंपल है। टू में हमें सिर्फ यूनिट प्लेस का डिजिट देखना होता है, मतलब ये वाला, ये जो यूनिट प्लेस के डिजिट्स हैं इनको आपने पेपर में देखना है कि ये नंबर्स जो हैं क्या ये टू के डिविजिबल हैं, मतलब टू से डिवाइड होते हैं, तो यस टू के टेबल में आते हैं ना ये। That means ये क्वेश्चन जो में ये सारे जो हैं डिविजिबल हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आ जाता है फोर फाइव सेवन, तो सेवन जो है वो टू के टेबल में नहीं आता है, that means ये डिविजिबल नहीं होएगा। क्लियर। अब नेक्स्ट हम चेक करते हैं कि थ्री की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करेंगे। ठीक है, आपने ये करना है कि जो नंबर आपको दिया हुआ है उसका प्लस कर लो उसके डिजिट का, three plus one plus two, ये हमारे पास आ जाएगा सिक्स। सिक्स जो है वो थ्री के टेबल में आता है, that means ये जो नंबर है ये डिविजिबल है हमारा किसका, थ्री का। इसी तरह से हम कोई और नंबर ले लेते हैं, टू वन थ्री, अगर इनके डिजिट्स का प्लस करो तो ये भी क्या बनेगा, सिक्स, तो ये भी डिविजिबल होएगा थ्री का। नेक्स्ट ले लो फोर फाइव सिक्स, मान लो ये नंबर दिए, इसके डिजिट्स का भी प्लस करो आप तो ये आपके पास आएगा नाइन और सिक्स, ये आ जाएगा फिफ्टीन। तो ये नंबर जो है ये भी फाइव के टेबल में ही आता है, सॉरी थ्री के टेबल में आता है, that means ये भी डिविजिबल क्या होएगा, थ्री का। इसी तरह से हम डिविजिबिलिटी किसी भी नंबर की चेक कर सकते हैं। क्लियर। थ्री का कोई नंबर डिविजिबल है या नहीं है वो कुछ सेकंड्स में ही आपको पता चल जाएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ उन्होंने यही पूछा होता है कि क्या डिविजिबल है या नहीं है। ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन जो होएगा उसमें इतना ही पूछा होएगा। अब डिविजिबिलिटी हम चेक करते हैं फोर की। फोर के लिए आपके पास जो भी नंबर है, जैसे मान लो हमारे पास नंबर है वन वन थ्री टू, ठीक है, इसके बाद हमारे पास नंबर है वन थ्री फोर एट, ठीक है, इस तरह के नंबर है। तो आपने क्या करना होता है ऐसे केसेस में उसके टू डिजिट चेक करने होते हैं, लास्ट वाले टू डिजिट जो है वो चेक करने हैं कि क्या ये डिजिट जो हैं वो आते हैं फोर के टेबल में, तो यस आते हैं। That means ये दोनों ही नंबर जो हैं वो डिविजिबल क्या होंगे, फोर के। इसके अलावा एक और नंबर अगर हम लेते हैं फोर फोर्टीन जीरो जीरो, तो जो जीरोस जब आ जाती हैं, ठीक है, जीरो जीरो जब आ जाता है हमारे पास तो ये भी डिविजिबल होएगा, मतलब अगर यहाँ पे जीरो जीरो आ रहा है तो ये भी डिविजिबल क्या होएगा, फोर के। क्लियर। तो ये टू के डिविजिबल होएगा, जैसे अगर जीरो आता है तो, और अगर दो जीरोज आती हैं तो फोर का डिविजिबल होगा।
डिविजिबिलिटी फाइव की जो है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है, क्योंकि इसमें हमें सिर्फ यूनिट प्लेस पे फाइव का चेक करना होता है कि ज़ीरो या फाइव आए, ठीक है। यूनिट प्लेस के ऊपर, ठीक है, यूनिट प्लेस के ऊपर क्या आना चाहिए, ज़ीरो या फाइव आना चाहिए। तो हमारे पास जैसे नंबर है four five six seven eight five, last में फाइव आ गया, that means ये नंबर जो है डिविजिबल क्या है, फाइव के। इसी तरह से नंबर अगर ले लेते हैं nine eight zero zero, unit place पे जीरो आ गया, that means ये नंबर भी डिविजिबल क्या होएगा, फाइव का। क्लियर। तो टू के लिए डिविजिबिलिटी में हम देखते हैं कि यूनिट प्लेस पे इवन नंबर मतलब टू के टेबल वाला नंबर होना चाहिए या जीरो। थ्री की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हम सभी नंबर्स को प्लस करते हैं और प्लस करने के बाद जो नंबर आता है वो अगर थ्री के टेबल में है तो उस वो डिविजिबल होएगा। फोर के लिए हमने दो लास्ट के दो डिजिट देखने होते हैं कि दोनों डिजिट जो हैं क्या ये फोर के टेबल में आ रहे हैं, जीरो जीरो भी हो सकता है तो वो डिविजिबल होएगा फोर का। इसके लिए आप फाइव के लिए हमने यूनिट प्लेस पे जीरो या फाइव आना चाहिए। नेक्स्ट हमें सिक्स की डिविजिबिलिटी चेक करनी है, तो इसके लिए आपने याद रखना है कि वो नंबर जो है वो टू का और थ्री दोनों का डिविजिबल होना चाहिए। That means उस नंबर को टू और थ्री की प्रॉपर्टीज को दोनों को ही फॉलो करना पड़ेगा। मान लो हमारे पास नंबर है जैसे वन ट्वेंटी, तो लास्ट में यूनिट प्लेस पे जीरो है, that means to का डिविजिबल है, और इनके डिजिट्स को प्लस करने से थ्री आ जाता है तो ये थ्री का भी डिविजिबल है। अब इन दोनों को फॉलो कर गया, that means ये सिक्स का डिविजिबल होएगा। इसके अलावा मैं नंबर ले लेती हूँ थ्री नाइन जीरो, लास्ट पे जीरो है तो टू का डिविजिबल है, और इन दोनों नंबर्स को प्लस करके क्या बनता है हमारे पास नाइन इलेवन ट्वेल्व, तो ये थ्री का डिविजिबल भी है। क्लियर। तो ऐसे नंबर्स, ठीक है, जो टू और थ्री दोनों के डिविजिबल होंगे वो हमारे सिक्स के भी डिविजिबल होंगे। नेक्स्ट divisibility test हम करते हैं सेवन के लिए। अच्छा, सेवन का कोई परफेक्ट जो है पर्टिकुलर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम, हाँ जी, हम एट के लिए करते हैं। एट के लिए देखो क्या करना है, हम, हमें याद है हमने टू के लिए लास्ट का वन सिंगल डिजिट देखा था, फोर के लिए हमने दो देखे थे, एट के लिए हम लास्ट के थ्री डिजिट देखेंगे कि क्या ये जो थ्री डिजिट्स हैं ये एट के डिवाइड होते हैं, एट से डिवाइड होते हैं। अगर ये एट से डिवाइड होते हैं that means ये एट का डिविजिबल है, क्योंकि जो पेपर में क्वेश्चन आता है वो काफ़ी बड़ी टर्म होती है, ठीक है, इतनी छोटे छोटे सिंपल टर्म्स नहीं होती, तो उसमें आपको चेक कर सकते हो सिर्फ थ्री डिवाइड नंबर को डिवाइड करके जीरो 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 आएगा तो वो डिविजिबल होएगा। नेक्स्ट अब हम नाइन के लिए करते हैं, नाइन का डिविजिबल कैसे चेक करेंगे। नाइन का डिविजिबल भी वैसे ही चेक करते हैं जैसे कि हम चेक करते हैं थ्री का। जैसे कि हमारे पास नंबर है two three four zero nine, तो इसको हम प्लस कर लेते हैं, ठीक है, इसकी सारी टर्म्स को हम प्लस कर लेते हैं, तो इसको प्लस करके हमारा आ रहा है एटीन।
क्लियर। अब जो 18 नंबर है ये डिविजिबल है 9 का, दैट मीन्स ये जो नंबर है वो डिविजिबल क्या होएगा 9 के, ये फुल डिजिट। तो इसी तरह से आप किसी भी नंबर के लिए चेक कर सकते हो, नंबर चाहे जितना मर्जी बड़ा हो। अच्छा, 10 के लिए बहुत सिंपल सा है कि लास्ट जो यूनिट प्लेस है, ठीक है, यूनिट प्लेस मतलब जो लास्ट वाला डिजिट होता है वहां पे अगर 0 आ जाती है तो वो डिविजिबल होएगा 5 का, ठीक है। 0 एक चेक कर लो, 2 चेक कर लो, वो सिंपल डिविजिबल होएगा। अब जो 11 की डिविजिबिलिटी है वो थोड़ी ध्यान से समझने वाली है। नाइन की सॉरी इलेवन की डिविजिबिलिटी के लिए जैसे आप देख रहे हो कि इस तरह का नंबर है, मैंने दो मार्कर यूज करके इसको लिखा है। इसका मतलब जो अल्टरनेटिव वाले नंबर्स हैं इनको आपने प्लस कर लेना है, मतलब nine plus nine plus eight कर लेना है, क्लियर। और उसको माइनस कर देना है जो बाकी अल्टरनेट नंबर्स हैं, कौन कौन से हैं, zero plus one plus three. मतलब स्टार्ट करना है अपने स्टार्टिंग से, जो अल्टरनेट नंबर्स होते हैं, ठीक है, उनको आपस में प्लस कर लेना है और उसको माइनस कर देना है रेस्ट ऑफ अल्टरनेट नंबर्स में से, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे ये आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू जो है वो इलेवन का डिविजिबल है, दैट मीन्स ये नंबर जो है इलेवन का डिविजिबल होएगा। नेक्स्ट जैसे ये नंबर दिया हुआ है five four zero zero four five, ठीक है, तो इसके मैंने अल्टरनेट नंबर लिए फाइव जीरो फोर और इनको माइनस कर दिया मैंने फोर जीरो फाइव में से, तो हमारे पास जो आंसर आया है वो ज़ीरो आया है। और ज़ीरो हर किसी का डिविजिबल होता है, मोस्टली सभी का डिविजिबल होता है, तो इलेवन का डिविजिबल बन जाता है ये फैक्टर। तो इस तरह से आपने देखा कि हम डिविजिबिलिटी किसी भी नंबर की चेक कर सकते हैं कुछ सेकंड्स में। सेवन को छोड़ के मोस्टली सभी की जो है शॉर्ट ट्रिक्स आपको बता दिए गए हैं, ठीक है। आप किसी भी नंबर को लिख के इन शॉर्टकट ट्रिक्स को यूज करके सॉल्व कर सकते हो।